Hey guys, welcome back to another video. मैं हूं DRX Haroon Rashid Syed. तो दोस्तों आज का हमारा वीडियो होने वाला है पिंपल्स और acne के ट्रीटमेंट के ऊपर। और क्योंकि अभी गर्मियों का सीजन शुरू ही हुआ है तो ऐसे में क्या होता है, पसीना बहुत ज़्यादा आता है, जिसकी वजह से ऑयली स्किन और पिंपल्स की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा देखने को आती है। और आज की वीडियो में मैं जिस प्रोडक्ट का रिव्यू करने वाला हूँ वो है लिफोर्ड कंपनी का alite anti acne face wash. और इस फेस वॉश की जो है दोस्तों एक खास बात है जो कि मुझे अच्छी लगी, तो आज मैं आप लोगों को वो भी बताने वाला हूँ। इसके अलावा हम लोग इसकी सारी बातें देखेंगे, इसके यूजेस, साइड इफेक्ट्स वगैरह। तो वीडियो को दोस्तों एंड तक कर जरूर से देख लेना। इसके अलावा जो लोग चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बाजू वाले बेल आइकन को जरूर से दबा देना। तो चलिए दोस्तों हम लोग बिना टाइम वेस्ट के आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम लोग बात करेंगे इस फेस वॉश के ओवरलुकिंग के बारे में। तो ये जो है कुछ इस तरीके की पैकेजिंग में आता है, व्हाइट कलर की, इसके ऊपर alite इसकी ब्रांडिंग दी हुई है। इसके बाद में हम लोग देख लेते हैं कि इसके अंदर जो प्रोडक्ट है वो किस तरीके से आता है। तो आप लोग देख सकते हैं मेरे फिंगर के ऊपर मैंने निकाला है। तो ये जो फेस वॉश है इसका कलर तो कुछ ट्रांसपेरेंट येलो सा है। इसके अलावा अगर से इसकी स्मेल की बात करूँ तो इसकी स्मेल थोड़ी सिमिलर है पियर्स सोप से, लगभग थोड़ी सी मिलती हुई इसकी स्मेल है। इसके अलावा हम लोग इसे फेस वॉश करके भी देखेंगे तो वो हम आगे देख लेते हैं। इसके बाद में अब हम लोग दोस्तों बात करेंगे इस फेस वॉश के कंटेंट्स के बारे में और इसके फ़ायदे के बारे में। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं दोस्तों इसके पीछे साइड में इसके कंटेंट्स दिए हुए हैं जो कि बहुत सारे हैं। तो मैं पिक डाल दूंगा तो आप लोग जो है इसे पॉज करके वीडियो को देख सकते हैं। इसके बाद में बात कर लेते हैं दोस्तों इस face wash ke fayde के बारे में। तो alite का ये जो फेस वॉश है ना दोस्तों, इसकी मुझे एक जो खास बात लगी वो ये है कि इसके अंदर चारकोल ऐड किया हुआ है। और वैसे तो ज़्यादातर देखने में नहीं आता है कि किसी भी एंटी acne फेस वॉश के अंदर चारकोल है। और चारकोल जो है वो काफ़ी अच्छे से हमारे स्किन को जो है पोर्स को क्लीन करता है। इसके अलावा जो डर्ट वगैरह हमारे स्किन के ऊपर जम जाती है उसको पूरा क्लियर करता है, जिसकी वजह से हमें पिंपल्स और acne के प्रॉब्लम से छुटकारा मिलता है। इसके अलावा दोस्तों ये जो फेस वॉश है, ये फेस वॉश हमारे स्किन के ऊपर से एक्सेस जो ऑयल आ जाता है उसको भी रिमूव करता है। और गर्मियों के सीज़न में क्या होता है कि हमारे स्किन के ऊपर बहुत ज़्यादा पसीना आता है, जिसकी वजह से स्किन जो है एकदम डल और कैसी तो भी अजब ही दिखाई देती है, तो वो प्रॉब्लम भी दोस्तों ये दूर करता है। इसके अलावा जिन लोगों को acne की प्रॉब्लम है या फिर डार्क स्पॉट्स की प्रॉब्लम है तो थोड़ा बहुत डार्क स्पॉट्स के लिए भी फायदेमंद है। अब इसके बाद बात कर लेते हैं कि इसके क्या क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। तो ये जो फेस वॉश है ना दोस्तों, वैसे तो ओवरऑल ये काफ़ी अच्छा लगा मुझे, लेकिन इसके अंदर जो एक चीज़ मुझे अच्छी नहीं लगी वो ये है कि इसके अंदर SLS है, मतलब सोडियम लॉरिल सल्फेट इसके अंदर ऐड किया हुआ है, जो कि स्किन के लिए अच्छा नहीं माना जाता है। तो जिन लोगों की सेंसिटिव स्किन है तो मैं उन्हें रिकमेंड नहीं करूँगा कि वो ये फेस वॉश यूज़ करें, क्योंकि SLS की वजह से आप लोगों की स्किन के ऊपर हाइपर सेंसिटिविटी और हो सकती है। इसके अलावा जिनकी जो है ड्राई स्किन है या फिर ऑयली स्किन है या फिर नॉर्मल है तो वो लोग इसे यूज़ कर सकते हैं। और साइड इफ़ेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो और कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा, लेकिन आप लोगों को इस बात का ख्याल रखना है कि बाहर धूप में जाते समय वैसे भी तो सनस्क्रीन हमेशा यूज़ करना ही है। और सनस्क्रीन के ऊपर मैंने कंप्लीट वीडियो बनाया है जिसकी लिंक ऊपर आई बटन में मिल जाएंगी, तो जिन लोगों ने वो नहीं देखा है तो ज़रूर से देख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो सनस्क्रीन यूज़ करना है, अदरवाइज आप लोग अगर सनस्क्रीन नहीं यूज़ करेंगे, इसको इस्तेमाल करेंगे में, तो स्किन के ऊपर रेडनेस वगैरह आ सकती है और पिंपल्स की प्रॉब्लम और बढ़ भी सकती है।
अब इसके बाद में बात कर लेते हैं कि इसे किस तरीके से यूज़ करना है। तो इसके जो है हमें सफिशेंट क्वांटिटी लेना है और इसे क्या करना है, हमें थोड़ा सा पहले हमारा फेस को अच्छे तरीके से गीला कर लेना है। उसके बाद में इसकी थोड़ी सी क्वांटिटी लेना है और उसे जो है अच्छे तरीके से पहले हाथ पर हमारे लेना है, ऐसा उसको रब करना है। उसके बाद में पूरे फेस के ऊपर अच्छे तरीके से अप्लाई करना है और थोड़ी देर तक कर उसे मसाज करना है, लगभग 1 मिनट तक कर, उससे ज़्यादा नहीं रखना है इसे फेस के ऊपर। और जो है सादे पानी से वॉश कर लेना है। इसके बाद में एक चीज़ का ख्याल रखिए दोस्तों कि आप लोगों को जो है टॉवल से इसे एकदम रब करके नहीं पोंछना है, आप लोगों को बस ऐसा थोड़ा सा ऐसा डैम्प करना है ताकि पानी हमारा सूख जाए। वैसे तो ये एक टिप है कि कोई भी फेस वॉश यूज़ करने के बाद में डायरेक्ट टॉवल से एकदम रब करके उसे नहीं निकालना होता है, उसके वाटर को उसे थोड़ी देर तक कर मतलब ऐसा डैम्प करके ही निकालना पड़ता है। तो इस तरीके से दोस्तों इसे यूज़ करना है और इसे आप लोग दिन में 2 मरतबा यूज़ कर सकते हैं, सुबह उठने के बाद में और रात में सोने से पहले। तो जिन लोगों को जो है acne पिंपल्स की प्रॉब्लम है, बहुत ज़्यादा ऑयल आता है स्किन के ऊपर, तो उनके प्रॉब्लम्स दूर हो सकती है। तो आप लोगों को दोस्तों लगभग एक हफ्ता यूज़ करके देखिए, अगर से ये आपको अच्छा लगता है तो आगे इसे कंटिन्यू कीजिए, या फिर अगर से आप लोगों को ऐसा लग रहा है कि ज़्यादा ड्राई हो रही है स्किन या फिर कुछ प्रॉब्लम आ रही है तो इसे डिसकंटिन्यू कर दीजिए। अदरवाइज़ वैसे तो अच्छा है फेस वॉश, कंपनी भी लीफोर्ड अच्छी है और जिन लोगों को यूज़ करना है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, तो वहाँ से आप लोग बाय कर सकते हैं। तो दोस्तों I hope so आप लोगों को आज का वीडियो पसंद आया होगा। तो जिन लोगों को पिंपल्स और acne की प्रॉब्लम है तो वो लोग कमेंट करना कि मैं जो है एक सीरीज़ चालू करने का सोच रहा हूँ पिंपल्स और acne के ट्रीटमेंट के ऊपर कम्प्लीटली, जिसमें आप लोगों को बेसिक से लेकर एंड तक कर बताऊंगा कि क्या क्या करना पड़ता है, क्या खाना पड़ता है, क्या लगाना है, सब कुछ। तो कमेंट करना कि आप लोगों को वो सीरीज़ कब चाहिए। तो I hope दोस्तों आप लोगों को आज का वीडियो पसंद आया होगा, और वीडियो पसंद आया होगा तो एक लाइक ज़रूर कर देना। इसके अलावा जो लोग चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलना। तो चलिए दोस्तों मैं मिलता हूँ आपसे मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।